बच्चों, आज मैं आपसे कक्षा 11 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय 11 अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करूंगा। गत वीडियो में हमने लघुत्तरात्मक प्रश्न देखे थे, इस वीडियो में हम दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं। आइए प्रारंभ करते हैं दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से अधिक व्यापक है, विवेचना कीजिए। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से बहुत बड़ा है, इसके बारे में यहाँ पर हमें विवेचना करनी है। आइए देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से अधिक व्यापक है। हमने अध्याय पढ़ते समय देखा था कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है वह होता है वस्तुओं और सेवाओं का, देखिए वस्तुओं और सेवाओं का आयात निर्यात, आयात निर्यात, यह तो होता है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में यह तो सम्मिलित है ही, इसके साथ में दूसरे देश में जाकर उत्पादन क्रिया करना, विपणन कार्य करना, दूसरे देश में जाकर निवेश करना, वहां पर कोई उपक्रम स्थापित करना, संयंत्र स्थापित करना भी सम्मिलित होता है। तो जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है वह अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से अधिक विस्तृत होता है। आइए कैसे लिखना है ये भी देखते हैं। यद्यपि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दोनों शब्द समान प्रतीत होते हैं, बहुत से लोग अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का अर्थ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से लगाते हैं। कई लोग इन दोनों में अंतर नहीं करते, वो दोनों को एक ही समझकर चलते हैं। किंतु अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का क्षेत्र काफी विस्तृत है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का क्षेत्र बहुत बड़ा है, विशाल है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अर्थात वस्तुओं का आयात एवं निर्यात अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण भाग रहा है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में न केवल वस्तुओं तथा सेवाओं के आयात निर्यात को शामिल किया जाता है, बल्कि व्यावसायिक फर्मों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करने के सभी मार्गों, तरीकों तथा माध्यमों को भी सम्मिलित किया जाता है। देखिए, इसके अंदर अन्य जो मार्ग हैं, बाह्य स्रोतीकरण, संविदा विनिर्माण, साथ ही साथ इसके अंतर्गत निवेश, संयुक्त उपक्रम, ये सभी सम्मिलित होते हैं। लाइसेंसिंग, फ्रेंचाइजिंग भी सम्मिलित होती है। सेवाओं का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जैसे यात्रा एवं पर्यटन, परिवहन, संप्रेषण, बैंकिंग, भंडारण, वितरण एवं विज्ञापन काफी अधिक बढ़ गया है। पहले वस्तुओं का जो आयात निर्यात होता था उसी को अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का एक बहुत बड़ा भाग माना जाता था कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में वस्तुओं का आयात निर्यात बहुत बड़ा स्थान रखता है, ये मान्यता थी। और अन्य जो सेवाओं का वह अन्य क्रियाकलाप हैं उनको कम महत्व दिया जाता था। लेकिन धीरे-धीरे वस्तुओं के आयात निर्यात के साथ सेवाओं का आयात निर्यात और अन्य गतिविधियां, अन्य जो ये कार्य हैं, इनको भी पूरा महत्व दिया जाने लगा है। दूसरी उतनी ही महत्वपूर्ण प्रगति विदेशी निवेश में वृद्धि एवं विदेशों में वस्तु एवं सेवाओं के उत्पादन में हुई है। दूसरे देशों में निवेश करने में और दूसरे देशों में जाकर उत्पादन करने में भी वृद्धि हुई है। अब कंपनियां दूसरे देशों में अधिक विनियोग तथा वस्तु एवं सेवाओं का उत्पादन करने लगी है, जिससे कि वह विदेशी ग्राहकों के ओर समीप आ सके तथा कम लागत पर और अधिक प्रभावी ढंग से उनकी सेवा कर सके। ऐसा करके अन्य माध्यमों का चुनाव करके जो कंपनियां हैं वो विदेशी ग्राहकों के नज़दीक आई हैं, उन्हीं के देश में उत्पादन करके उन्हीं की रुचि आवश्यकता के अनुसार वे उत्पादन करने लगी है, जिससे ग्राहकों से समीपता बढ़ी है और उनकी आवश्यकता की पूर्ति भी करने लगी हैं। यह सभी गतिविधियां अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का भाग हैं। ये सारी गतिविधियां जो भी है, संयुक्त उपक्रम स्थापित करना, चाहे पूंजी निवेश करना, नई उपक्रम की स्थापना करना, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का एक भाग हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की गतिविधि अर्थात वस्तुओं का आयात निर्यात तो सम्मिलित है ही, इसके साथ ही निम्नलिखित को भी सम्मिलित किया जाता है। सेवाओं का आयात एवं निर्यात। देखिए, पहले केवल वस्तुओं के आयात निर्यात को अधिक महत्व दिया जाता था, लेकिन अब सेवाओं के आयात निर्यात को भी पूरा महत्व दिया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में सेवाओं का आयात एवं निर्यात को सम्मिलित किया जाता है। अन्य गतिविधियां। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली समस्त व्यावसायिक गतिविधियों को सम्मिलित किया जाता है, जिनमें प्रमुख है अनुज्ञप्ति एवं विक्रयाधिकार, लाइसेंसिंग एवं फ्रेंचाइजिंग। अनुज्ञप्ति के अंतर्गत उत्पादक वर्ग किसी देश की व्यावसायिक संस्था को अपने देश में अपने द्वारा निर्मित वस्तुएं एवं सेवाएं बेचने के लिए अनुज्ञप्ति प्रदान करते हैं। इसको हमने देखा था, एक यूएसए की कंपनी है, एक यूएसए की फर्म है, इसने कोई उत्पाद तैयार किया है और उस उत्पाद का क्या ले लिया है, पेटेंट ले लिया है। और अब यदि भारत की कोई कंपनी, कोई फर्म उस वस्तु का उत्पादन करना चाहती है तो वह इस कंपनी के पास जाएगी और इससे निश्चित फीस, रॉयल्टी के बदले में इससे लाइसेंस प्राप्त कर लेगी और इस लाइसेंस के बदले यह उत्पादन और विक्रय करने का अधिकार ले लेगी। यानी अब वह उसके उत्पाद का उत्पादन कर सकती है और उसका विक्रय भी कर सकती है। यह होता है लाइसेंसिंग अनुज्ञप्ति। अनुज्ञप्ति के तहत ही विदेशों में स्थानीय उत्पादक पेप्सी एवं कोका कोला उत्पादन एवं विक्रय करते हैं। फ्रेंचाइजी सेवाओं के संदर्भ में प्रयुक्त होती है। देखिए, अनुज्ञप्ति का प्रयोग तो किया जाता है वस्तुओं के संदर्भ में, ये हमने देखा था पहले। और विक्रयाधिकार जिसे लाइस जिसे हम फ्रेंचाइजिंग भी कहते हैं, यह सेवाओं के संदर्भ में काम में लिया जाता है। फ्रेंचाइजी सेवाओं के संदर्भ में प्रयुक्त होती है। मैकडोनाल्ड्स विक्रयाधिकार फ्रेंचाइजी प्रणाली के द्वारा ही पूरे विश्व में खाद्य जलपान गृह चलाते हैं। मैकडोनाल्ड इसका उदाहरण है। विदेश निवेश, विदेशों में निवेश करना, इसके अंतर्गत एक देश की कंपनियां या लोग दूसरे देशों में संयुक्त कंपनियों अथवा अन्य कार्यों में सीधे पूंजी निवेश करते हैं। वहां की एक देश की फर्म है, वह दूसरे देश की फर्म के अंदर निवेश करके क्या करेगी, उसके अधिग्रहण कर लेगी। तो इस प्रकार भी वह दूसरे देश में अपनी कंपनी स्थापित कर सकती है। या ये दोनों मिलकर एक नई फर्म, एक नई फर्म का क्या है, निर्माण कर लेंगे, तो संयुक्त उपक्रम भी ये स्थापित कर लेते हैं। उपयुक्त विवेचन के आधार पर यह स्पष्ट हो जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से अधिक व्यापक है, जो विदेशों से व्यापार एवं वहां वस्तु एवं सेवाओं के उत्पादन से मिलकर बना है। जो विदेशों से व्यापार तो करता ही है, साथ में वहां पर वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन को भी इसमें शामिल किया जाता है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से व्यावसायिक इकाइयों को क्या लाभ है? अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करने से जो व्यावसायिक इकाइयां हैं, फर्में हैं, उनको क्या लाभ प्राप्त होता है? आइए देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से व्यावसायिक इकाइयों को लाभ, पहला है उच्च लाभ की संभावनाएं। देखिए, जो भी व्यावसायिक फर्में होती है वो अधिक लाभ प्राप्त करना चाहती है। इसके लिए वे अपने उत्पादों को ऐसे देशों में ले जाकर बेचना चाहती हैं जहां पर उन्हें अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो, जहां वो अपनी वस्तुओं को अधिक कीमतों पर बेच सकें। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कारण फर्में उन देशों में अपनी वस्तुओं को बेचकर अधिक लाभ कमा सकती है जहां पर उन्हें अधिक कीमतों पर बेचा जा सकता है। अधिक कीमतों पर जहां वो बेच सकती हैं, ऐसे देशों में वो क्या करती हैं, व्यापार करती हैं।
बढ़ी हुई क्षमता का उपयोग। देखिए, जब अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में कोई फर्म उतरती है तो उसकी उत्पादन क्षमता भी बढ़ानी पड़ती है। उसको अपनी उत्पादन क्षमता को बहुत अधिक बढ़ाना पड़ता है, जिससे उसकी लागतों में कमी आती है और लागतों में कमी आने पर वह क्या है, लाभ प्राप्त करता है और अपनी पूर्ण क्षमता के साथ वह क्या कर पाता है, उत्पादन कर पाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कारण फर्में बाह्य विस्तार एवं अन्य देशों के ग्राहकों से आदेश प्राप्त करके बड़े पैमाने पर उत्पादन कर अनेक लाभ प्राप्त कर सकती हैं, जिससे उत्पादन लागत में कमी आती है तथा प्रति इकाई लाभ में वृद्धि होती है, उसका लाभ भी बढ़ता है। अगला है विकास की संभावनाएँ। देखिए, जब कोई फर्म या इकाई विदेशी बाजार में उतरती है तो उस फर्म का धीरे-धीरे विकास होता है। पहले अपने देश में उसकी फर्म थी, अब दूसरे देश में भी उसने कोई इकाई खोल ली है तो विकास हो रहा है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कारण फर्में, इकाइयां विदेशी बाजार में प्रवेश कर अपने विकास के अवसर काफी हद तक बढ़ा सकती हैं। इसने ही विकसित देशों की बहुराष्ट्रीय कंपनियों को विकासशील देशों के बाजार में प्रवेश के लिए प्रेरित किया है और इसी बात से प्रेरित होकर जो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियाँ हैं, बड़ी कंपनियाँ हैं, वो विकासशील देशों में जाकर वहाँ पर अपनी फर्में स्थापित कर रही है और अपने व्यापार का, अपने व्यवसाय का विकास करने में लगी हुई हैं। आंतरिक बाजार में घोर प्रतियोगिता से बचाव। देखिए, जब एक ही वस्तु का उत्पादन करने वाले कई उत्पादक हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में घरेलू क्षेत्र में बहुत सारी प्रतिस्पर्धा हो जाती है और ऐसी प्रतिस्पर्धा से बचने के लिए फर्में क्या है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दूसरे देशों के अंदर व्यापार करना प्रारंभ करके इस घरेलू प्रतिस्पर्धा से अपना बचाव करने लगी हैं। आंतरिक बाजार में उत्पन्न घोर गहन प्रतियोगिता के होने पर व्यवसाय के पर्याप्त विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार ही एकमात्र उपाय है। घरेलू बाजार में गहन प्रतियोगिता के कारण कई कंपनियाँ अपने उत्पादों के लिए बाजार की तलाश में विदेशों को पलायन करती है। ये जो घरेलू प्रतिस्पर्धा से बचने के लिए कंपनी है, यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दूसरे देशों में जाकर अपनी वस्तु का विक्रय करने लगती है। वहाँ पर यह क्या करेगी, अपनी वस्तुएँ बेचने का कार्य करेगी और इस घरेलू प्रतिस्पर्धा से अपना बचाव करेगी।
अगला पॉइंट है व्यावसायिक दृष्टिकोण। देखिए, हर व्यवसायी यह चाहता है कि उसके व्यवसाय का विकास हो और वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़ा व्यवसायी बने। यह उसकी आकांक्षा भी होती है, उसकी अपेक्षा भी होती है, तो इसके लिए वह लगातार प्रयास करता रहता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसायी बनने की आकांक्षा, विकास की तीव्र इच्छा, अधिक प्रतियोगी होने की आवश्यकता, विविधीकरण की आवश्यकता एवं अंतर्राष्ट्रीयकरण के लाभ प्राप्ति की चाह में कंपनियों की व्यावसायिक नीतियों एवं रणनीतिक प्रबंधन में अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को एक महत्वपूर्ण भाग बना दिया है। ये जो आकांक्षा होती है, जो महत्वाकांक्षा होती है तथा विकास के जो अवसर ढूँढने की बात होती है, इसके कारण व्यवसायियों की रणनीतिक जो रूपरेखा है उसमें अब बदलाव आने लगा है। वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाकर व्यवसाय करना चाहते हैं और उसी के अनुरूप अपनी योजनाएँ बनाने लगे हैं। आगे देखते हैं बच्चों, तीसरा प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में प्रवेश हेतु निर्यात किस प्रकार से विदेशों में संपूर्ण स्वामित्व कंपनियों की स्थापना से श्रेष्ठतर माध्यम है? देखिए, यहां पूछा गया है निर्यात किस प्रकार से विदेशों में संपूर्ण स्वामित्व कंपनियों की स्थापना से श्रेष्ठतर माध्यम है। हम दूसरे देश में जाकर संपूर्ण स्वामित्व वाली कोई कंपनी की स्थापना करते हैं तो उसमें हमें बहुत निवेश करना पड़ता है, जबकि निर्यात के लिए ऐसा नहीं करना पड़ता। आइए देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में प्रवेश हेतु निर्यात सर्वश्रेष्ठ माध्यम है क्योंकि यह प्रवेश की सरल पद्धति है। अन्य माध्यमों, संयुक्त उपक्रम और संपूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी की स्थापना से प्रबंधन की तुलना में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में प्रवेश की आयात निर्यात सबसे सरल पद्धति मानी जाती है। देखिए, उन दोनों के अंदर बहुत सी औपचारिकताएँ पूरी करनी पड़ती है। आप अपनी इकाई अगर दूसरे देश में जाकर खोलना चाहते हैं, वहां की कंपनी का शत प्रतिशत अधिग्रहण करना चाहते हैं, तो कई प्रकार की आपको कानूनी औपचारिकताएँ पूरी करनी पड़ती है। लेकिन निर्यात के लिए अधिक कानूनी औपचारिकताओं की पूर्ति नहीं करनी पड़ती और आप अपने उत्पादन, यदि उसकी अच्छी गुणवत्ता है तो उसे दूसरे देश में ले जाकर क्या कर सकते हैं, उसका विक्रय कर सकते हैं। अधिक धन व समय की आवश्यकता नहीं। निर्यात कार्य के लिए आपको अधिक समय और अधिक धन की आवश्यकता भी नहीं होती, जबकि संपूर्ण स्वामित्व वाली जब कंपनी आप स्थापित करते हैं दूसरे देश में तो आपको अधिक समय भी लगाना पड़ेगा और अधिक धन भी निवेश करना होता है। आयात निर्यात में व्यावसायिक इकाइयों को उतना धन एवं समय लगाने की आवश्यकता नहीं है जितना कि संयुक्त उपक्रम में सम्मिलित होने या दूसरे देश में विनिर्माण संयंत्र एवं सुविधाओं को स्थापित करने में लगाया जाता है। अगला है, जोखिम शून्य या कम। देखिए, निर्यात में अन्य की तुलना में जोखिम शून्य होता है या कम होता है। बच्चों, दूसरे देश में जाकर जब हम कोई उपक्रम स्थापित करते हैं तो उसमें हमें भारी निवेश करना होता है, भारी निवेश करना होता है। और जब हमारा द्वारा किया गया निवेश बहुत ज़्यादा है और किसी भी प्रकार की हानि होती है तो वह हानि हमें ही वहन करनी होगी। तो इससे हमारा जोखिम क्या है, बहुत बढ़ जाता है, जबकि निर्यात में जोखिम कम रहता है। विदेशों में निवेश की जोखिम शून्य होता है या फिर अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में प्रवेश के अन्य माध्यमों की तुलना में यह बहुत ही कम होता है। देखिए, जो निर्यात होता है उसमें विदेशों में निवेश नहीं किया जाता और जो भी निवेश किया जाता है उस पर जोखिम शून्य होता है, क्योंकि हम निवेश ही नहीं करते निर्यात में दूसरे देश में जाकर। हम तो संयुक्त उपक्रम जब वहां स्थापित करेंगे या फिर संपूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी वहां स्थापित करेंगे तो वहां पर निर्यात से अधिक निवेश किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में निर्यात से ज्यादा जोखिम भी उन्हें उठाना पड़ता है। आगे देखते हैं बच्चों प्रश्न नंबर चार। रेखा गारमेंट्स को ऑस्ट्रेलिया में स्थित स्विफ्ट इंपोर्ट्स लिमिटेड को 2000 पुरुष पैंट के निर्यात का आदेश प्राप्त हुआ है। इस निर्यात आदेश को क्रियान्वित करने में रेखा गारमेंट्स को किस प्रक्रिया से गुजरना होगा, विवेचना कीजिए। देखिए, यहाँ पर निर्यात का आदेश प्राप्त हो चुका है, जो कि निर्यात प्रक्रिया का जो चरण हमने पढ़ा था उसमें दूसरा बिंदु था। आगे देखते हैं बच्चों इसका उत्तर। रेखा गारमेंट्स को अपने निर्यात आदेश को क्रियान्वित करने के लिए निम्नलिखित प्रक्रिया से गुजरना होगा। यहाँ पर हमने संक्षेप में पॉइंट लिए हैं, आपको इनके बारे में डिटेल भी लिखनी होगी। पहला बिंदु है आयातक की साख का आकलन एवं भुगतान की गारंटी प्राप्त करना। देखिए, आदेश प्राप्त हो चुका है, उसके बाद का तीसरा बिंदु क्या था, हमने जब पढ़ा था कि आयातक की साख का आकलन एवं भुगतान की गारंटी प्राप्त करना, कि भाई आयातक जो है वह आदेश तो प्रदान कर रहा है, लेकिन क्या वह भुगतान करने में सक्षम है या नहीं, तो ऐसी स्थिति में उससे भुगतान की गारंटी प्राप्त करनी होती है, साख पत्र प्राप्त करना होता है। दूसरा बिंदु है निर्यात लाइसेंस प्राप्त करना। अब चूंकि हम निर्यात का कार्य करेंगे तो हमें निर्यात लाइसेंस प्राप्त करना होगा कि भाई हम निर्यात करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें लाइसेंस की प्रक्रिया से गुजरना होगा। तीसरा है माल प्रेषण से पूर्व वित्त प्राप्त करना। अब हमें माल तैयार भी करना है, उसकी पैकेजिंग भी करनी है, उसका परिवहन भी करना है, तो हमें लदान पूर्व वित्त की आवश्यकता होगी, तो हम बैंक से यह वित्त प्राप्त करेंगे।
चौथा बिंदु, वस्तुओं का उत्पादन एवं अधिप्राप्ति। अब हम आदेश के अनुसार वस्तुओं का उत्पादन करते हैं या फिर वस्तुओं का क्रय करते हैं, क्योंकि हमें हो सकता है क्रय करके उनको असेंबल करके वस्तु का निर्माण करके दूसरे देश में भेजना हो, तो जैसा कि आदेश में बताया गया है उस हिसाब से हम वस्तु का उत्पादन करेंगे और वस्तु क्रय करेंगे। पांचवा बिंदु है जहाज लदान निरीक्षण। देखिए यह महत्वपूर्ण है क्योंकि कोई भी देश ये नहीं चाहता कि उसके देश से दूसरे देश में जाने वाली वस्तु की गुणवत्ता खराब हो, तो इसके लिए जहाज में लदान करने से पहले निरीक्षण कार्य करवाया जाता है जिसमें गुणवत्ता की जांच की जाती है। छठा है उत्पाद शुल्क की निकासी। देखिए उत्पादन पर जब भी कोई नया नई वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो उस पर उत्पाद शुल्क देना होता है, लेकिन सरकार द्वारा उत्पादन शुल्क जो निर्यात की जाने वाली वस्तुएं होती है उन पर नहीं वसूला जाता, उन पर उत्पाद शुल्क माफ किया जाता है। यदि दे भी दिया है तो वह शुल्क वापस कर दिया जाता है। उद्गम प्रमाण पत्र प्राप्त करना, जब हम अपनी वस्तु को दूसरे देश में भेज रहे हैं तो दूसरे देश का जो आयातक है वह यह चाहता है कि यह वस्तु उसी देश में निर्मित की गई है जहां से आ रही है, इसके लिए वह उद्गम प्रमाण पत्र की मांग करता है, तो निर्यातक को उद्गम प्रमाण पत्र भी प्राप्त करना होता है। जहाज में स्थान का आरक्षण, चूंकि एक देश से दूसरे देश में सामान जाएगा तो ऐसी स्थिति में जहाज में ये तो है नहीं कि हमने रखा और चला गया, नहीं, वहां पर बहुत सारे निर्यातक होते हैं, इसलिए पहले ही स्थान का आरक्षण करवा लिया जाता है। पैकिंग एवं माल को भेजना, चूंकि सामान एक जगह से दूसरी जगह पर जाएगा तो ऐसी स्थिति में माल को अच्छी तरीके से पैकिंग की जाती है, साथ ही साथ उसका परिवहन करके जहाज तक पहुंचाने का कार्य किया जाता है। वस्तुओं का बीमा, अब चूंकि जहाज से जाएगा या फिर वायुमार्ग से जाएगा, ऐसी स्थिति में वस्तु में टूट फूट हो सकती है, वस्तु को जोखिम हो सकती है, तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए व्यवसायी वस्तुओं का बीमा भी कराता है। कस्टम निकासी, चूंकि सामान दूसरे देश में जा रहा है तो कस्टम क्लियरेंस भी उसे प्राप्त करनी होती है। जहाज के कप्तान की रसीद प्राप्त करना, देखिए चूंकि सामान जहाज में जा रहा है तो जहाज के कप्तान की रसीद भी प्राप्त करनी होती है, जिसमें जहाज का नाम होता है, कहां से जहाज रवाना हो रहा है और किस स्थान पर जाएगा, किस बंदरगाह पर जाएगा, उसका उल्लेख उस रसीद पर होता है। माल की संख्या होती है, माल का प्रकार उस पर अंकित होता है।
भाड़े का भुगतान एवं जहाजी बिल्टी का बीमा। देखिए, अब जो निर्यातक है वह भाड़े का भुगतान करेगा, क्योंकि बिना भाड़ा चुकाए कोई भी जहाज सामान नहीं लेकर जाता। बीजक बनाना, अब जहाजी बिल्टी के आधार पर वह इनवॉइस बनाएगा, बीजक तैयार करेगा और इसे दूसरे जो देश का आयातक है उसके पास भिजवाएगा अपने बैंक के माध्यम से। पंद्रवा, भुगतान प्राप्त करना। अब निर्यातक द्वारा अपने बैंक के माध्यम से जो भी प्रलेख भिजवाए गए हैं उन प्रलेखों को आयातक को तभी सौंपे जाते हैं जब वह भुगतान कर देता है। या तो वह भुगतान तुरंत कर देगा या फिर वह भुगतान की गारंटी देता है। तो इस प्रकार से एक वस्तु का निर्यात किया जाता है। ये निर्यात प्रक्रिया के चरण हैं। आगे देखते हैं बच्चों, पांचवा प्रश्न, आपकी फर्म कनाडा से कपड़ा मशीनरी के आयात की योजना बना रही है, आयात प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। अब हमारी जो फर्म है वह कनाडा से क्या करना चाह रही है, मशीनरी का आयात करना चाह रही है। तो आयात के चरण देखते हैं बच्चों। हमारी फर्म कनाडा से कपड़ा मशीन के आयात की योजना बना रही है, तो हमें निम्नलिखित आयात प्रक्रिया को अपनाना होगा। पहला, व्यापारिक पूछताछ करना। अब हमें कपड़ा मशीन की आवश्यकता है, ठीक है, तो अब यह मशीन कौन से व्यापारी सप्लाई कर सकते हैं कनाडा के, उसकी हम क्या करेंगे, विज्ञापन के माध्यम से या पूछताछ पत्र के माध्यम से हम क्या करेंगे, पूछताछ करेंगे कि भाई ये ये व्यापारी यह मशीन बनाते हैं। आयात लाइसेंस प्राप्त करना। अब चूंकि हम दूसरे देश से सामान आयात करके मंगवा रहे हैं तो हमें आयात लाइसेंस भी प्राप्त करना होगा। तीसरा, विदेशी मुद्रा का प्रबंध करना। अब चूंकि जो दूसरी फर्म है, निर्यातक फर्म है, वह कनाडा की है, तो वह हमसे भारतीय मुद्रा में पैसा नहीं लेगी, वह अपने वहां की मुद्रा में या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा में पैसा प्राप्त करेगी। तो हमें विदेशी मुद्रा का प्रबंध करना होगा और इसके लिए आरबीआई के अधिकृत बैंक से हम संपर्क करेंगे, आरबीआई के द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालना करेंगे। चौथा, आदेश अथवा इडेंट भेजना। अब इस दौरान जो ये फर्में थी इन्होंने अपने कोटेशन हमें भेजे थे। इन फर्मों ने क्या किया, अपने कोटेशन भेजे और हमने जिस कंपनी के, जिस फर्म का कोटेशन हमारे को अच्छा लगा, हमने उसे क्या कर दिया, आदेश भेज दिया है, अपना आदेश उसे प्रेषित कर दिया। साख पत्र प्राप्त करना, अगला चरण होता है साख पत्र प्राप्त करना।
छठा बिंदु है वित्त की व्यवस्था करना। अब व्यवसायी जो आयातक है वो क्या करेगा, वित्त की व्यवस्था करेगा, क्योंकि हमें अपनी वस्तु छुड़ाने के लिए पैसे की आवश्यकता होगी, उसका भुगतान करना होगा, इसलिए वित्त की व्यवस्था भी हम करते हैं। जहाज से माल भेज दिए जाने की सूचना की प्राप्ति। अब जो निर्यातक है वह हमें क्या करेगा, जहाज से माल भेज देने की सूचना भेजेगा और वह हमें प्राप्त होगी। आठवां बिंदु है आयात प्रलेखों को छुड़ाना। अब हमें जाकर आयात प्रलेखों को बैंक से छुड़ाना होगा। निर्यातक ने अपने बैंक के माध्यम से सारे प्रलेख भेजे हैं, हमें भुगतान करके वो प्रलेख छुड़ाने होंगे। माल का आगमन, माल का जैसे ही आगमन होगा वैसे ही पोर्ट बंदरगाह के जो अधीक्षक है वहां पर सूचना प्राप्त होगी, या एयरपोर्ट का जो अधीक्षक है, एयरपोर्ट का जो अधिकारी है वह हमें सूचना प्रदान करेगा कि आपका माल पहुंच चुका है। दसवां, सीमा शुल्क निकासी एवं माल को छुड़ाना। चूंकि हम वस्तु का आयात कर रहे हैं तो उस पर सीमा शुल्क हमें देना होगा। हम सीमा शुल्क का भुगतान करेंगे और अपने माल को छुड़ाकर प्राप्त करेंगे। ये थी आयात प्रक्रिया। कपड़ा मशीन को आयात करने के लिए हमें इन चरणों से गुजरना होगा। अगला प्रश्न है, देश के विदेशी व्यापार को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने जिन संगठनों की स्थापना की है उनके नाम दीजिए। आइए बच्चों, भारत सरकार हमारे देश में विदेशी व्यापार की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाने के लिए समय-समय पर विभिन्न संस्थानों की स्थापना करती रही है। वह समय-समय पर कई संस्थान स्थापित कर रही है। वाणिज्य विभाग, भारत सरकार के वाणिज्य मंत्रालय में वाणिज्य विभाग सर्वोच्च संस्था है जो देश के विदेशी व्यापार एवं इससे संबंधित सभी मामलों के लिए उत्तरदायी है। यह हमारे विदेशी व्यापार से संबंधित नियम बनाती है, आयात निर्यात के नियम बनाने का कार्य करती है। यह विभाग विदेशी व्यापार के लिए नीतियां निर्धारित करता है, विशेष रूप से देश की आयात निर्यात नीति बनाती है। निर्यात प्रोन्नति परिषद, अब देखिए निर्यात को प्रोत्साहन देने के लिए ये परिषदों की स्थापना की जाती है। निर्यात प्रोन्नति परिषद गैर लाभकारी संगठन होते हैं जिनको कंपनी अधिनियम अथवा समिति पंजीयन अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत कराया जाता है। विशिष्ट उत्पादों के निर्यात, देखिए विशिष्ट उत्पाद जो होते हैं उनके निर्यात को बढ़ावा देना एवं विकसित करना इसका प्रमुख कार्य होता है।
अगला है सामग्री बोर्ड। ये वे बोर्ड होते हैं जिनकी स्थापना भारत सरकार द्वारा परंपरागत वस्तुओं के उत्पादन के विकास एवं उनके निर्यात के लिए की जाती है। जो परंपरागत वस्तुएँ हैं उनके उत्पादन को अधिक बढ़ावा मिले, उत्पादन का विकास हो तथा उनका निर्यात अधिक से अधिक किया जाए, इसके लिए ये सामग्री बोर्ड बनाए जाते हैं। भारत में सात सामग्री बोर्ड हैं। ये हैं कॉफी बोर्ड, रबड़ बोर्ड, तंबाकू बोर्ड, मसाले बोर्ड, केंद्रीय सिल्क बोर्ड, चाय बोर्ड एवं कॉयर बोर्ड। देखिए अभी एक नारियल बोर्ड का भी गठन करने की बात सामने आई है। अगला है निर्यात निरीक्षण परिषद ई आई सी। इस परिषद का उद्देश्य गुणवत्ता नियंत्रण एवं लदान पूर्व निरीक्षण के माध्यम से निर्यात व्यवसाय का संवर्धन करना है। हमने निर्यात के चरणों में पढ़ा था, निर्यात प्रक्रिया के चरणों में, कि लदान पूर्व निरीक्षण करवाया जाता है गुणवत्ता का। तो सरकार इन परिषदों के माध्यम से लदान पूर्व निरीक्षण करती है और अच्छी गुणवत्ता की वस्तुएँ दूसरे देशों में भेजी जाएँ, इसको सुनिश्चित करती है। कुछ वस्तुओं को छोड़कर शेष सभी निर्यात की वस्तुओं के लिए ई आई सी की स्वीकृति लेनी अनिवार्य है, यह लेना अनिवार्य होता है। अगला है भारतीय व्यापार प्रोन्नति संगठन। देखिए इस संगठन का क्या कार्य है, व्यापार प्रोन्नति का, व्यापार को प्रोत्साहन प्रदान करने का कार्य है। आईटीपीओ का निर्माण दो पूर्व एजेंसियों व्यापार विकास प्राधिकरण एवं भारतीय व्यापार मेला प्राधिकरण को मिलाकर किया गया था। आईटीपीओ एक सेवा संगठन है जो व्यापार, उद्योग एवं सरकार से नियमित एवं नजदीकी आदान प्रदान करता है। देखिए यह उद्योग, व्यापार और सरकार के संपर्क में रहता है और उन्हें सूचनाओं का आदान प्रदान नियमित तौर पर करता रहता है। यह निर्यात फर्मों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले एवं प्रदर्शनियों में भाग लेने में सहायता करता है, नई वस्तुओं के निर्यात को विकसित करता है, नई वस्तुओं के निर्यात को विकसित करने का काम भी करता है, वाणिज्य व्यवसाय संबंधी आज तक की सूचना उपलब्ध कराता है, जो वाणिज्य और व्यवसाय से संबंधित जो भी सूचनाएँ हैं उन्हें इकट्ठा करता है और उनको यह व्यापारियों को उपलब्ध कराने का कार्य करता है, सामर्थ्य प्रदान करता है। ये इसके प्रमुख कार्य हैं।
भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान, इसकी स्थापना उन्नीस में भारत सरकार ने पंजीकृत स्वायत्त संस्था के रूप में की थी। इसका मूल उद्देश्य देश के विदेशी व्यापार प्रबंध को एक पेशे का स्वरूप प्रदान करना है। यह संस्थान अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रशिक्षण देता है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए व्यवसायियों को प्रशिक्षण देना इसका कार्य है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के विभिन्न क्षेत्रों में अनुसंधान करता है एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं निवेश संबंधी आंकड़ों का विश्लेषण एवं प्रसार करता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित आंकड़े और उनमें किस प्रकार निवेश किया जाए, कितना निवेश किया जाए, इससे संबंधित सूचनाओं का यह विश्लेषण करता है और व्यवसायियों को उपलब्ध कराने का कार्य करता है। भारतीय पैकेजिंग संस्थान आईआईपी, देखिए इसका प्रमुख कार्य क्या है, पैकेजिंग से संबंधित है। यह पैकेजिंग एवं जांच का प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान है। पैकिंग नए नए तरीके ढूंढने का कार्य करता है, साथ ही उनकी जांच करने का यह कार्य करता है, उसका प्रशिक्षण भी प्रदान करता है। इसकी आधारगत सुविधाएं पैकेज विनिर्माण एवं पैकेज उपयोग उद्योगों की विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करती है। यह तकनीकी सलाह देने, पैकेजिंग के विकास की जांच सेवाएं, प्रशिक्षण एवं शैक्षणिक कार्यक्रम, संवर्धन इनामी प्रतियोगिता, सूचना सेवाएं एवं अन्य सहायक क्रियाएं करता है। यह पैकिंग से संबंधित, उनकी जांच से संबंधित प्रशिक्षण प्रदान करता है, वह सुविधाएं उपलब्ध कराने का कार्य भी करता है। आइए देखें, राज्य व्यापार संगठन, मई 1956 में राज्य व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी। एसटीसी का मुख्य उद्देश्य विश्व के विभिन्न व्यापार में भागीदारों में व्यापार को, विशेषतः निर्यात को बढ़ावा देना था। विश्व व्यापार के भागीदारी में जो हमारा इसके व्यापार है उसको कैसे बढ़ावा मिले, इसके लिए प्रयासरत करने का कार्य यह संस्था करती है। सातवां प्रश्न है बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष क्या है, इसके विभिन्न उद्देश्यों एवं कार्यों की विवेचना कीजिए। देखिए, प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इस संस्था की स्थापना की गई, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर युद्ध के बाद जो विभीषिका थी, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में एक गिरावट आई थी, अर्थव्यवस्थाएं जो नष्ट हुई थी, उनके सुदृढ़ीकरण के लिए तीन संस्थाओं के गठन का प्रस्ताव था। उस प्रस्ताव के अंदर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष भी एक संस्था थी।
आईएमएफ जो 1945 में, में अस्तित्व में आया, उसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। 2005 में इक्यानवे देश इसके सदस्य थे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को विश्व व्यापार के विस्तार का मार्ग प्रशस्त करने के लिए विनिमय दरों में स्थिरता लाने का दायित्व सौंपा गया। इसका जो प्रमुख कार्य था वह क्या था? विश्व व्यापार का विस्तार करने के लिए जो विनिमय दरों में स्थिरता कैसे लाई जाए, इसके बारे में नीतियां बनाने का कार्य इसका था। आईएमएफ के उद्देश्य, एक स्थायी संस्था के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा सहयोग को बढ़ावा देना इसका प्रमुख उद्देश्य था। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास, देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास के विस्तार को सुगम बनाना एवं उच्च स्तरीय रोजगार एवं वास्तविक आय में वृद्धि एवं अनुरक्षण में योगदान देना इसका उद्देश्य था। सदस्य देशों के बीच नियमानुसार विनिमय व्यवस्था के उद्देश्य से विनिमय स्थिरता को बढ़ावा देना इसका प्रमुख उद्देश्य था। देशों के बीच वर्तमान लेन देनों के संदर्भ में भुगतान की बहुआयामी प्रणाली की स्थापना में सहायता करना भी इसका प्रमुख उद्देश्य था कि जो दो देशों के बीच में जो विनिमय होता है उस विनिमय दर को स्थिरता प्रदान की जाए तथा उनके बीच लेन देन आसानी से हो, इसके अंदर स्थिरता प्रदान करना इसका उद्देश्य रखा गया। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्य, इस संगठन के द्वारा उपयुक्त उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अनेकों कार्य किए जाते हैं। एक लघु अवधि साख संस्था के रूप में कार्य करना, देखिए यह अल्प अवधि के लिए, कम अवधि के लिए साख प्रदान करने का कार्य भी करती है अपने सदस्य देशों को। विनिमय दर के नियम के अनुसार समायोजन के लिए तंत्र की रचना करना, और जो विनिमय दर में स्थिरता लाने के लिए जो नियम बनाए गए हैं उनमें समायोजन के लिए तंत्र की एक ढांचे की रचना करने का भी इसका प्रमुख कार्य है। सभी सदस्य देशों की मुद्राओं के कोष के रूप में कार्य करना, जिसमें से कोई भी देश दूसरे देश की मुद्रा में ऋण ले सकता है। देखिए इसके जो सदस्य देश हैं वो इसमें क्या है, अपनी मुद्रा के अंदर धन इकट्ठा करते हैं, निर्धारित मात्रा में उन्हें इसे धन प्रदान करना होता है और इससे यह कोष एकत्र होता है। अब किसी देश को किसी विदेशी मुद्रा में आवश्यकता है धन की तो वह इससे प्राप्त कर लेता है। किसी देश को रुपए में आवश्यकता है तो वह रुपया प्राप्त कर लेगा, किसी को डॉलर में आवश्यकता है तो वह इससे डॉलर में विदेशी मुद्रा प्राप्त कर सकता है।
विदेशी मुद्रा एवं वर्तमान लेन देनों के ऋणदात्री संस्था का कार्य, यह विदेशी मुद्रा में और वर्तमान लेन देन में जो मुद्रा प्रयोग में आती है उसकी ऋणदात्री संस्था के रूप में भी कार्य करता है। किसी भी देश की मुद्रा का मूल्य निर्धारण करना अथवा आवश्यकता पड़ने पर उसमें परिवर्तन करना, जिससे कि सदस्य देशों में विनिमय दरों में सुव्यवस्थित समायोजन किया जा सके, का भी इसका कार्य है। और इसने इसी प्रकार का कार्य उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत सरकार से करवाया था। अंतर्राष्ट्रीय विचार विमर्श के लिए तंत्र की व्यवस्था करना, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नए नियम बनाने के लिए, नया ढांचा खड़ा करने के लिए, विचार विमर्श के लिए भी यह कार्य करता है। आइए आगे देखते हैं। आठवां प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन की विशेषताओं, ढांचा, उद्देश्य एवं कार्य संचालन पर विस्तृत टिप्पणी कीजिए। देखिए इसमें विश्व व्यापार संगठन की विशेषताओं को पूछा गया है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, ढांचा कैसा है, उसके बारे में पूछा गया है, उसके उद्देश्य और कार्यों के बारे में पूछा गया है। आइए देखते हैं। विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य सदस्य देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देना एवं सुविधाजनक बनाना तथा उस समय व्याप्त विभिन्न प्रतिबंध एवं पक्षपात पर काबू पाना था। देखिए इसकी स्थापना भी ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में होनी थी और इसका जो प्रमुख कार्य निर्धारित किया गया था वो था अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देना और उसे सुविधाजनक बना देना। साथ ही साथ उस समय जो विभिन्न प्रतिबंध लगे हुए थे, पक्षपातपूर्ण प्रतिबंध लगे हुए थे कई देशों पर, उस पर काबू पाना भी इसका क्या था, लक्ष्य रखा गया था। अमेरिका के कड़े विरोध के कारण यह व्यवहार में नहीं आ सका, लेकिन उस समय अमेरिका ने इसका बहुत विरोध किया और यह अस्तित्व में नहीं आ सका। इस विचार को पूर्ण रूप से त्याग देने के स्थान पर जो देश ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में भाग ले रहे थे, उन्होंने विश्व को ऊंचे सीमा शुल्क एवं उस समय लागू अन्य दूसरे प्रकार के प्रतिबंधों से मुक्त करने के लिए शुल्क एवं व्यापार का साधारण समझौता, general agreement for tariffs and trade किया, जीएटीटी किया। General agreement for tariff and trade 1 जनवरी 1948 को अस्तित्व में आया। देखिए यह 1 जनवरी 1948 को अस्तित्व में आया और दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे तक कार्यरत रहा। जीएटीटी में विचार विमर्श के उरुग्वे दौर के परिणाम स्वरूप जीएटीटी को 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से विश्व व्यापार संगठन में परिवर्तित कर दिया गया। जीएटीटी जो था, साधारण समझौता जो था, उसको बदलकर 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से विश्व व्यापार संगठन नाम दिया गया। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है।
विश्व व्यापार संगठन न केवल वस्तुओं बल्कि सेवाओं एवं बौद्धिक संपदा अधिकार में व्यापार को शासित करता है। व्यापारिक समस्याओं के समाधान की प्रधान अंतर्राष्ट्रीय संस्था एवं बहुआयामी व्यापारिक मंच होने के नाते इसका आईएमएफ एवं विश्व बैंक के समान वैश्विक स्तर है। भारत विश्व व्यापार संगठन का संस्थापक सदस्य है। 11 दिसंबर 2005 को इसके एक सौ उनचास सदस्य थे। भारत इसका संस्थापक सदस्य है। भारत का इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान है। विश्व व्यापार संगठन के उद्देश्य विभिन्न देशों के द्वारा लगाए गए शुल्क एवं अन्य व्यापारिक बाधाओं में कमी को सुनिश्चित करना। जो देश कई प्रकार के शुल्क लगा देते हैं तथा व्यापार में बाधा उत्पन्न करते हैं, उस पर कमी करना उसका कार्य है। ऐसे कार्य करना जो जीवन स्तर में सुधार लाए, रोजगार पैदा करे, आय एवं प्रभावी मांग में वृद्धि करे एवं अधिक उत्पादन एवं व्यापार को सुगम बनाए, यह भी इसका महत्वपूर्ण कार्य है। एकीकृत, अधिक व्यावहारिक एवं टिकाऊ व्यापार प्रणाली का प्रवर्तन इसका प्रमुख उद्देश्य है। विश्व व्यापार संगठन के कार्य, देखिए इसके प्रमुख कार्य कौन-कौन से हैं। एक ऐसे वातावरण को बल देना जो इसके सदस्य देशों को अपनी शिकायतों को दूर करने के लिए डब्ल्यूटीओ के पास आने के लिए प्रोत्साहित करे। जब दो देश आपस में किसी व्यापार से संबंधित बातों पर आपस में झगड़ते हैं तो वे निष्पक्ष रूप से समाधान चाहने के लिए डब्ल्यूटीओ के पास जाते हैं। वो इस संस्था के पास जाकर अपना समाधान प्राप्त करते हैं। एक सर्वमान्य आचार संहिता बनाना जिससे कि व्यापार की बाधाओं जैसे सीमा शुल्क को कम किया जा सके एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधों में पक्षपात को समाप्त किया जा सके, इसके लिए आचार संहिता बनाने का कार्य भी इसका है। विवादों को हल करने वाली संस्था के रूप में कार्य करना भी इसका प्रमुख कार्य माना गया। एक यह सुनिश्चित करना कि सभी सदस्य देश अपने आपसी विवादों को हल करने के लिए अधिनियम द्वारा निर्धारित सभी नियम एवं कानून का पालन करें, इसका ध्यान रखना भी इसका प्रमुख कार्य माना गया। आईएमएफ एवं आईबीआरडी एवं इससे संबद्ध एजेंसियों से विचार विमर्श करना जिससे कि वैश्विक आर्थिक नीति के निर्माण में और श्रेष्ठ समझ एवं सहयोग का समावेश किया जा सके, इसका प्रमुख कार्य है। वस्तुओं, सेवाओं एवं व्यापार से संबंधित बौद्धिक अधिकारों के संबंध में संशोधित समझौते एवं सरकारी घोषणाओं के परिचालन का नियमित पर्यवेक्षण करना भी इसका प्रमुख कार्य है। बच्चों, आज के लिए इतना ही। इस वीडियो में हमने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित जो दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न थे उनको देखा है।
अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।